गुड इवनिंग एवरीवन, स्वागत है एक और नए वीडियो में। और आज के वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आप लोग ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को और पूरा कंप्लीट देखिएगा, ठीक है। तो आजकल आपको पता होगा कि अगर कोई पर्सन बिल्कुल भी वर्किंग प्रोफेशनल है और बिल्कुल भी टाइम नहीं दे सकता तो उसके लिए नॉन डायरेक्शनल स्ट्रैटेजीज अच्छा नहीं है, क्योंकि अगर आप थोड़ा बहुत टाइम अगर दे निकाल भी लेते हैं तो नॉन डायरेक्शनल जो है वो फुल टाइम ट्रेडर्स के लिए ज़्यादा बेटर होता है, ठीक है। और अगर थोड़ा बहुत भी गलती होता है तो उसमें ज़्यादा बड़ा लॉस हो सकता है, इसीलिए जो वर्किंग प्रोफेशनल बिल्कुल भी नहीं टाइम दे सकते उनके लिए नॉन डायरेक्शनल्स नहीं बने हैं, ठीक है। या तो आप एल्गोज कर सकते हैं या फिक्स लॉस वाला हेज्ड स्ट्रैटेजी कर सकते हैं जिसमें लॉस आपका फिक्स हो, ठीक है। तो इसमें इसके बेसिस पे हम काफ़ी सारा वीडियोस बनाए हैं और तो वो आप लोग जाके यूट्यूब पे चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस इस वीडियो में भी हम लोग इसी तरीके का सीखने वाले हैं ऐसा स्ट्रैटेजी जिसमें हम लोग को, चलिए हम लेग्स जो है वो बना देते हैं, ठीक है। तो हमारा जो लेग्स है इस तरीके के होने वाला है, ठीक है। एट the money हमारा बाई होगा, ठीक है, सौ पॉइंट सेल होगा और थ्री फिफ्टी हमारा बाई होगा, ठीक है। जो सेल है वो चार लॉट होगा और जो नीचे वाला बाई है वो पाँच लॉट होगा, ठीक है। तो ये हमारा इस तरीके का स्ट्रेटजी जो है वो बनेगा, ठीक है। तो अब इसको करना कैसे है, इसको करना ऐसे है कि सपोज कीजिए किसी का आ, मतलब थोड़ा बहुत व्यू जो है मार्केट में तो होना चाहिए इसके लिए, ठीक, क्योंकि हम इस इस स्ट्रेटजी को हर वीक नहीं बना सकते। पहला चीज़, अगर आपको लगता है कि मार्केट यहाँ से रेजिस्टेंस लेने वाला है तो हम लोग ये स्ट्रेटजी बना सकते हैं, ठीक है। आपको लगता है कि अगर पच्चीस छब्बीस हज़ार पे मार्केट रजिस्ट करने वाला है तो छब्बीस हज़ार पे हम लोग इस स्ट्रैटेजी को बना सकते हैं, ठीक है। अब इसमें हमको जब प्रॉफिट होगा तो तीन परसेंट के आसपास प्रॉफिट होगा, सिक्सटी थाउजेंड कैपिटल लग रहा है। और हम लोग को अगर लॉस होने वाला होगा तो ये जो ब्रेक इवन है इसको क्रॉस करेगा जब मार्केट, तब हम लोग को लॉस होगा, जो कि लगभग लगभग पॉइंट सिक्स परसेंट हमारा दूर है, ठीक है। एक और एग्जांपल आपको दिखाएं तो ये <clears throat> six six सितंबर का ट्रेड है। इसमें हम लोग एट the money by किए हैं, सौ पॉइंट सेल और तीन सौ तीन सौ पचास पॉइंट बाई, ठीक है। अब ये जो स्ट्राइक प्राइस है ना वो थोड़ा बहुत आप लोग चेंज कर सकते हैं बेस्ड ऑन रिस्क रिवॉर्ड, ठीक है। अगर आपको कम रिस्क लेना है तो आप लोग सेलिंग को दूर कर सकते हैं, ठीक है, जिससे आपका पे ऑफ और बेटर बन जाएगा और, और ये जो है वो कम रिस्क की बन जाएगा। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा प्रॉफिट चाहिए तो सेलिंग को पास कर सकते हैं। इसी तरीके से आप बाइंग को भी थोड़ा बहुत शिफ्ट कर सकते हैं, ठीक है। सीक्वेंस जो होगा वो सीक्वेंस इसी तरीके से होगा, बाई सेल बाई, ठीक है। बाई एक लॉट, चार लॉट सेल और पाँच लॉट बाई, ठीक है। तो सीक्वेंस यही रहेगा, थोड़ा बहुत आप लोग स्ट्राइक प्राइस शिफ्टिंग कर सकते हैं, उससे कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। तो मेन मुद्दा है कि आप लोग को इसमें एक व्यू होना चाहिए कि मार्केट यहाँ से रेजिस्टेंस ले रहा है या यहाँ से सपोर्ट ले रहा है, ठीक है। अब वैसे ही जैसे ही हमारा व्यू बन जाता है तो वहाँ से हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। और अगर ये ब्रेक इवन टच होता है, इसका मतलब मार्केट आपके अपोजिट में पॉइंट सेवन परसेंट मूव कर चुका है, ठीक है। और आपके अपोजिट अगर पॉइंट सेवन परसेंट मूव कर चुका है तो वो हमारा एसएल होगा, ठीक है।
सिंपल है, वो हमारा एसएल होगा। और अगर कोई पर्सन है जो बिल्कुल भी टाइम नहीं देता, उसको अलर्ट लगाना पड़ेगा, सेंसिबल में लगा सकते हैं, पीएनएल का अलर्ट लगाना पड़ेगा कि यहाँ से मार्केट जो है जैसे ही यहाँ पे क्रॉस करेगा तो हमारे को लॉस अलर्ट आ जाएगा, ठीक है। तो वो हम लोग चार्ट पे लगा सकते हैं। दूसरा अलर्ट हम लोग लगाना पड़ेगा दो परसेंट एस एल का। दो परसेंट एस एल मतलब अगर साठ हज़ार का हमारा कैपिटल है तो हम लोग कमा रहे हैं अगर सपोज कीजिए साढ़े चार परसेंट, चार परसेंट, तो हम लोगों को लॉस जो है वो दो परसेंट का मैक्स देना होगा, ठीक है, मैक्स मिनिमम, इससे ज़्यादा नहीं देना है, ठीक है। तो दो परसेंट का जब लॉस होगा, मतलब बारह सौ पर लॉट हमको जब लॉस होगा तो हम लोग उस वीक में ट्रेड जो है वो क्लोज कर देंगे और हम लोग एक्सेप्ट कर लेंगे कि हमारा जो है आ, हमारा जो व्यू है वो गलत हो गया, ठीक है। अब एक और चीज़ है, इसका एडवांटेज क्या है, अगर मार्केट आपके व्यू में नहीं जाता है, ठीक है, और थोड़ा सा ऊपर जाके साइडवेज चला जाता है, फिर भी आपको इसमें प्रॉफिट है। और एक डायरेक्शनल स्ट्रैटेजी में आपको 72% का प्रोबेबिलिटी आपको मिल रहा है, मतलब 72% चांस है कि इस स्ट्रैटेजी में आपको सक्सेस मिलेगा, ठीक है। और इसमें अगर आप अपना व्यू भी ऐड कर देते हैं तो ये स्ट्रैटेजी और बेटर हो जाएगा, ठीक है। एक प्रॉब्लम इसमें एमटीएम का, ठीक है, इसमें एमटीएम फ्लक्चुएशन थोड़ा सा ज़्यादा होगा। मार्केट अगर नीचे आता है और ये ब्लू लाइन, जैसे क्या होगा, जैसे जैसे एक्सपायरी पास आएगा वैसे वैसे ये जो ब्लू लाइन है वो नीचे आता जाएगा, ठीक है, ये जो है ब्लू लाइन वो नीचे आता जाएगा। तो हम लोग को उस पॉइंट ऑफ टाइम पे इसीलिए ध्यान रखना है कि किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे अगर दो परसेंट का लॉस दिखता है तो हम लोग एग्जिट कर देंगे, क्योंकि वो हमारा स्टॉप लॉस होगा और हम लोग एक्सेप्ट कर लेंगे कि हमारा व्यू गलत हो गया। और किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे अगर प्राइस इधर रहेगा तो हम लोग को जो मैक्स प्रॉफिट है वो मैक्स प्रॉफिट हम लोग लेके निकल जाएंगे, ठीक है। और थोड़ा बहुत जैसे ही प्रॉफिट हमको होना स्टार्ट होगा दो परसेंट तीन परसेंट, तो हम लोग इस स्ट्रैटेजी को, इस पे ऑफ को और सेफ बना सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा स्ट्रैटेजी का पूरा एक्सप्लेनेशन है, इसका थ्योरी पार्ट है, ठीक है। हम लोग प्रैक्टिकल अभी देखेंगे। तो एक चीज़ आप लोग समझ लीजिए कि अगर कोई वर्किंग प्रोफेशनल है, ठीक है, और जो थोड़ा बहुत टाइम दे सकता है तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है, वो भी ये स्ट्रैटेजी कर सकता है थोड़ा व्यू बना के, और वो अदर स्ट्रैटेजीज भी कर सकते हैं, जैसे आप यूट्यूब पे कुछ वीडियोस हैं मेरे वो देख सकते हैं, या वर्कशॉप मेरे ज्वाइन कर सकते हैं, तो उसमें आपको डायरेक्शनल भी मिल जाएंगे और नॉन डायरेक्शनल भी मिल जाएंगे। लेकिन जो बिल्कुल भी टाइम नहीं दे सकता उसके लिए दो ऑप्शन है, या तो एकदम फिक्स्ड स्टॉप लॉस वाला, सॉरी फिक्स्ड हेज वाला स्ट्रैटेजी आपको करना पड़ेगा, जिसमें वन परसेंट से ज़्यादा या दो परसेंट ज़्यादा मैक्स लॉस हो ही नहीं सकता, ठीक है, अगर आपका व्यू गलत होता है तो। और अगर व्यू सही होता है तो आपको जो प्रॉफिट है वो हो जाएगा, लेकिन मैक्स लॉस हमारा डिफाइन होना चाहिए अगर आप बिल्कुल भी टाइम नहीं दे सकते तो, ठीक है। दूसरा है एल्गोज आप कर सकते हैं, ठीक है। तो एल्गोज भी करना एक तरीके से ज़्यादा रिस्की ही है अगर आप टाइम नहीं दे सकते तो, इसीलिए आप लोग ट्राई कीजिए कि नॉन डायरेक्शनल स्ट्रैटेजी के पीछे ना भाग के एक हेज्ड स्ट्रैटेजी देखिए जिसमें लॉस फिक्स हो और व्यू के बेसिस पे आप लोग काम करना स्टार्ट कीजिए, ठीक है। क्योंकि अगर आप टाइम नहीं दे सकते तो इसी तरीके से आप सिर्फ प्रॉफिटेबल हो सकते हैं, ये आपको बाद में समझ आएगा। और अगर आप अभी से समझना चाहते हैं तो हम जो बोल रहे हैं उसको विश्वास कर लीजिए और उस पर काम करना स्टार्ट कर दीजिए। तो <clears throat> ये हमारा थ्योरी पार्ट हो गया और ये कॉन्सेप्ट हो गया कि आप लोगों को किस चीज़ पे फोकस करना चाहिए अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल हैं तो, और किसके पीछे नहीं भागना चाहिए, ठीक है। कैलेंडर्स एंड ऑल के पीछे मत भागिए, फिर से आपको हम बता रहे हैं यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोज़ हैं वो बहुत, आ, बहुत लोग उसको देख रहे हैं, लेकिन वो सारे स्ट्रैटेजीज़ करने लायक नहीं है, ठीक है। तो ध्यान से आप लोग चूज़ कीजिएगा कोई भी स्ट्रैटेजी। चलिए तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये सितंबर ट्रेड हमारा सपोज कीजिए बन गया है, इसमें हमारा व्यू जो है वो बेरिश है, ठीक है। तो बेरिश व्यू के साथ हम लोग चलेंगे। अगर हमारा स्टॉप लॉस हिट है दो परसेंट का, एग्जिट कर जाएंगे, और अगर हमारा प्रॉफिट होता है तो हमारा मैक्स प्रॉफिट चार परसेंट के आसपास है, ठीक है। तो मार्केट दो घंटे से आगे बढ़ाते हैं तो मार्केट नीचे गिर जाता है। अब हमारा प्रॉफिट जो है वो थ्री पॉइंट थ्री परसेंट का है, ठीक है। तो ऐसे तो हम लोग को जो ब्रेक इवन है वो वन पॉइंट सेवन परसेंट दूर हो गया, तो ऑटोमेटिकली ये स्ट्रैटेजी हमारे लिए सेफ हो गया, ठीक है। लेकिन इसमें हम लोग अगर चाहते हैं कि ये जो लॉस है और कम हो जाए तो हम लोग और भी कम कर सकते हैं, ये जो बाइंग लेग्स है उसको शिफ्ट करके, ठीक है। लेकिन अभी नीड नहीं है तो हम लोग जाने देते हैं, ठीक है। चलिए, तो इस वीक में मार्केट हमारा व्यू सही जाता है तो मार्केट हम लोग को रिवॉर्ड भी देता है अट्ठाईस सौ रुपये का, ठीक है। और इसमें हम लोग रिस्क लेते हैं तो ब्रेक इवन पे आपको याद होगा कि हमारे ब्रेक इवन पे लॉस जो था वो आठ सौ रुपये का था, ठीक है। तो आठ सौ का रिस्क है और हमारा रिवॉर्ड जो है वो अट्ठाईस सौ का है, ठीक है। और अगर आप इसमें व्यू ऐड कर देते हैं तो और शानदार है, ठीक है। चलिए क्लियर है। तो उसमें हमारा एडवांटेज है सेवेंटी टू परसेंट प्रोबेबिलिटी क्यों है विन का, क्योंकि इसमें साइडर्स में भी प्रॉफिट चांस है, इसमें हमारे व्यू का जब मार्केट व्यू में जाता है तो भी चांस है, ठीक है। अब इसमें व्यू सिंपल बनाना है कि अगर डेली टाइम फ्रेम पे जाते हैं, कोई भी मेजर रेजिस्टेंस सपोर्ट दिख रहा है और आपको वहाँ से दिख रहा है कि सपोर्ट ले रहा है मार्केट, या वहाँ से रेजिस्टेंस ले रहा है, या सपोर्ट को ब्रेक कर रहा है, रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है, उसके बेसिस पे हम लोग ऐसा व्यू बना सकते हैं, ठीक है। सिंपल है। चलिए अब हम नेक्स्ट वीक का भी देख लेते हैं कि अगर नेक्स्ट वीक में सपोज कीजिए हमारा व्यू जो है वो बेरिश होगा, ठीक है, तो क्या होगा, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ने से पहले हम आपको एक्सप्लेन कर दें, अगर आप ऑप्शन सेलिंग को लेके सीरियस हैं, ठीक है, तो ऑप्शन सेलिंग के लिए कोई भी सीरियस कम्युनिटी कोई भी प्लेटफॉर्म पे अभी अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो हम लोग एक साल से, पिछले एक साल से एक सक्सेसफुल कम्युनिटी रन करते हैं और उसमें हम लोग बहुत अच्छे अच्छे स्ट्रैटेजीज सीखते हैं और उसमें जो जो स्ट्रैटेजीज हम सिखाएं सारे लोग उस स्ट्रैटेजीज को फॉलो करते हैं और वो स्ट्रैटेजीज को मास्टर करते हैं। और जो स्ट्रैटेजीज वो मास्टर करते हैं वो ऐसे स्ट्रैटेजीज होते हैं जिनको लाइफ टाइम तक किया जा सकता है, वो टेम्परेरी स्ट्रैटेजीज नहीं होते हैं, ठीक है। तो अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं तो वेबसाइट पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं सारे डिटेल्स, ठीक है। हम आपको थोड़ा एक्सप्लेन कर दें तो हम लोग 10 से 12 स्ट्रैटेजीज सीखने वाले हैं, जिसमें से 2-3 स्ट्रैटेजी हम लोग मास्टर करेंगे लाइफ टाइम के लिए, जिसमें 2 मंथली स्ट्रैटेजीज है, एक वीकली स्ट्रैटेजीज है कोई भी मार्केट कंडीशन के लिए, 2 मंथली स्ट्रैटेजी कोई भी market condition, trending move, VIX, किसी चीज़ से इसको इफेक्ट नहीं पड़ता। 3 डायरेक्शनल स्ट्रैटेजीज वर्किंग पीपल के लिए सबसे अच्छा, और एल्गोज भी हम लोग सीखेंगे, और कुछ मंथली एंड वीकली स्ट्रैटेजीज आप लोग देख सकते हैं वेबसाइट पे आके। प्रोसेस क्या होगा, आप लोग जैसे ही वीडियोस इनरोल करेंगे तो आपको वीडियोस मिलेंगे, कॉन्सेप्ट और स्ट्रैटेजीज उसमें आपको देखने को मिलेंगे वीडियोस में, ठीक है। और वो कॉन्सेप्ट स्ट्रैटेजीज देखने के बाद जो भी आपके डाउट्स होंगे वो सब मेरे सारे नोट डाउन करके आप लाइव क्लासेस में हमसे डिस्कस करेंगे। लाइव क्लास में हम लोग स्ट्रैटेजीज मास्टर करने का ट्राई करेंगे, ठीक है। प्लस सबसे इंपॉर्टेंट कम्युनिटी है। कम्युनिटी में हम लोग आ, कभी भी आप लोगों को कोई भी डाउट आता है तो कम्युनिटी में पूछ सकते हैं, ठीक है। और हम लोग कम्युनिटी में बहुत सारे एक्सपीरियंस्ड ट्रेडर्स हैं जिससे बहुत कुछ सीखने को मिलता है और <clears throat> एक साथ हम लोग ग्रो करने का ट्राई करते हैं, ठीक है। तो हमारा सेकेंड नवंबर से बैच स्टार्ट होने वाला है। अभी फर्स्ट ट्वेंटी मेंबर्स के लिए जो कूपन है वो हम स्टार्ट कर रहे हैं दशहरा का, ठीक है। तो आप लोग कूपन यूज़ कर सकते हैं मास्टर, और सारा प्रोसेस आपको हम समझा दिए और बाकी डिटेल्स भी आप लोग वेबसाइट पे चेक कर लीजिएगा। फर्स्ट ट्वेंटी पीपल ही यूज़ कर सकते हैं कूपन कोड टिल ट्वेल्थ अक्टूबर, ठीक है। ये पाँच लॉट, ठीक है, तो ये हमारा हो गया। इसमें लगभग सेम ही है, पच्चीस सौ का रिस्क प्रॉफिट और यहाँ पे आठ सौ का लॉस, अगर मार्केट अभी के अभी नीचे चला जाता है तो, मतलब ऊपर चला जाता है तो, ठीक है। तो इस वीक में हमारा एक बार हम लोग एसएल वाला वीक भी देखने वाले का देखने का ट्राई करेंगे, ठीक है। तो पहला चीज़, या तो हमारा दो परसेंट का एसएल हिट हो जाए या तो हमारा ब्रेक इवन क्रॉस कर जाए, दोनों कंडीशन में हम लोग एग्जिट कर जाएंगे, ठीक है। या तो ब्रेक इवन कर ब्रेक इवन हमारा ब्रेक हो जाए या दो परसेंट का एसएल चला जाए, दोनों कंडीशन में हम लोग लॉस को बुक कर लेंगे, ठीक है। मार्केट में इसीलिए मार्केट में हम लोग को आ, लड़ने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हम लोग सिर्फ अपना रिस्क रिवॉर्ड के दम पे प्रॉफिटेबल हो सकते हैं और हर स्ट्रैटेजी में एडजस्टमेंट करना और लड़ाई करना अच्छा बात नहीं होता है, ठीक है। बहुत सारे स्ट्रैटेजीज होते हैं जिसको सिर्फ एडजस्टमेंट के बेसिस पे हम लोग हर मार्केट कंडीशन में वहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। जैसे ये वीकली स्ट्रैटेजी हम लोग जो डिस्कस करते हैं वो कोई भी मार्केट कंडीशन में हम लोग एडजस्टमेंट करके मैनेज कर सकते हैं। लेकिन कुछ स्ट्रैटेजीज होते हैं जिसको एडजस्टमेंट करने से वो ख़राब बन जाते हैं और विदाउट एडजस्टमेंट वो बेटर होते हैं, ठीक है। जैसे ये स्ट्रैटेजी, इसमें हमारा दो परसेंट का एसएल आया, हम लोग उसको एग्जिट करके और नेक्स्ट वीक के लिए हम लोग जंप कर जाएंगे, ठीक है। इस वीक का हमारा हो गया, इस वीक हमारा व्यू गलत हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
फिर से हम लोग नेक्स्ट वीक में सपोज कीजिए ये हमारा व्यू है और हम लोग यहाँ पे ट्रेड बनाते हैं, ठीक है। आ, एक सेकंड, नेक्स्ट वीक में हमारा बुलिश ही व्यू है और हम लोग ट्रेड बनाते हैं सपोज कीजिए, ठीक है, सॉरी बुलिश व्यू है तो इस साइड में हम लोग बनाते हैं, वो बेरिश व्यू हो गया हमारा, ठीक है, 350 क्लियर है। अब इसमें देखिए हमारा जो लॉस प्रॉफिट है वो सिर्फ वन परसेंट का है, ठीक है। तो अब इसमें हम लोग को लेग्स जो है वो शिफ्ट करना पड़ेगा। ये एग्जांपल भी हम लोग देख लिए, बहुत अच्छा बात है। ये हम लोग को लेग जो है वो शिफ्ट करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि अब हमारा जो प्रॉफिट है वो काफ़ी कम है और कम प्रॉफिट में हम लोग का फिर वर्थ इट नहीं होगा ट्रेड को डिप्लॉय करने का, ठीक है। तो हम लोग दो सिर्फ दो आ, दो लेग शिफ्ट कर दिए, साढ़े तीन सौ पे जो लेते थे बाई को वो हम लोग साढ़े चार सौ पे ले लिए, तो उससे हमारा सेफ्टी भी मेंटेन्ड है। अगर मार्केट आता है नीचे तो डेढ़ परसेंट का लॉस होगा जो हम लोग का हमारा एसएल होगा और एग्जिट कर जाएंगे, और अगर हमारा मार्केट ऊपर जाता है तो साढ़े तीन परसेंट का प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो वन इस टू फिर से वन इस टू समथिंग का हमारा रिस्क रिवॉर्ड बहुत अच्छा है, ठीक है, plus probability of profit seventy four percent. चलिए, तो नेक्स्ट डे हमारा मार्केट ऊपर ही चला गया तो हमारा प्रॉफिट हो गया मोर देन थ्री परसेंट, ठीक है। तो इसमें हम लोग को रिस्क रिवॉर्ड पे प्ले करना है, मैक्स टू मैक्स दो परसेंट का एसएल हम लोग को देना है, और अगर आपका व्यू गलत होता है तो डेढ़ परसेंट के आसपास आपको लॉस होगा, ठीक है। हम लोग को व्यू इसमें ऐसा बनाना है ना, देखिए इसमें आपको ट्रेंडिंग मूव नहीं चाहिए, ध्यान से देखिएगा। हम लोग को अगर डायरेक्शनल करते हैं, आप लोग को पता होगा, तो हम लोग को डायरेक्शनल में एक ट्रेंडिंग मूव चाहिए होता है प्रॉफिट करने के लिए, लेकिन आपको सिर्फ चाहिए कि मार्केट यहीं पर रह जाए या साइडवेज हो जाए या यहाँ से नीचे ना जाए, ठीक है। हम लोग को सिर्फ चाहिए कि नीचे ना जाए, ठीक है। अब नीचे ना जाए और इसके ऊपर जो करना है करे, साइडवेज रहे या जो भी करे, हमको प्रॉफिट हो जाएगा, मैक्स प्रॉफिट अपना, और मैक्स प्रॉफिट one is to two का मिनिमम है हमारा, ठीक है। तो रिस्क रिवॉर्ड पे हम लोग प्ले कर रहे हैं और मैक्सिमम वीक्स में जब आप गलत होंगे तो 800 लॉस पे भी आप लोग निकल जाएंगे, जिससे रिस्क रिवॉर्ड वन इस टू फोर का भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा स्ट्रैटेजी था और <clears throat> I guess ये स्ट्रैटेजी आपको अच्छा लगा होगा। इस स्ट्रैटेजी को आइडिया जैसा लीजिएगा, इस स्ट्रैटेजी को करने का कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है। और इस स्ट्रैटेजी के बेस पे अगर आपका खुद का कुछ बना लेते हैं तो बहुत अच्छा होगा, ठीक है। चलिए, तो अगर आप ऑप्शन सेलिंग को लेके सीरियस हैं तो कम्युनिटी में ऐड हो जाइएगा, एनरोल कर लीजिएगा, कूपन कोड यूज़ कर लीजिएगा मास्टर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.